जय भीम, जय भारत, जय संविधान। बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को नमन। सभी संतों महापुरुषों को नमन करते हुए बिना बताए अचानक से मुझे लाइव आना पड़ा। इशू बहुत ज़रूरी है और आज की मांग भी है। दो चीज़ों की जानकारी आपको देनी थी और एक अपील है आप लोगों से। मेरे कैप्शन में आप पढ़ रहे होंगे क्या पूरा मामला है। पूरा मामला ये है कि पहला जो मामला है जिसके लिए मैं लाइव आया हूं वो MAHARASHTRA से जुड़ा हुआ है। तो MAHARASHTRA में एक उच्च शिक्षित सामाजिक कार्यकर्ता थे अरविंद बंसोड़ नाम के, जो आज हमारे बीच में नहीं है, जो पीपलधारा तालुका नरखेड़ नागपुर से थे। उनकी जो मौत है, उनकी जो ये जो घटना हुई है ये संदिग्ध है, लेकिन साथियों के द्वारा जो जानकारी वहां से मिली है उसमें बताया गया है कि ये सरकार के दबाव में इस हत्या को सुसाइड का करार दिया जा रहा है। पहली बात तो अंबेडकरवादी आत्महत्या नहीं करते। अंबेडकरवादी जो हैं वो मूवमेंट के लोग होते हैं, मिशनरी होते हैं। अरविंद तो खुद में जो हैं एक सामाजिक कार्यकर्ता थे, समाज की लड़ाई लड़ते थे, कमजोर वर्ग के लोगों के साथ, दुखी पीड़ित लोगों के साथ न्याय के लिए संघर्ष करते थे। तो वो ऐसा का व्यक्ति जो दूसरों को न्याय दिलाने का काम करता हो, ऐसा साथी जो गरीब की, मजलूम की हक की लड़ाई लड़ता हो, वो कभी आत्महत्या नहीं कर सकता है। तो सरकार से हमारी मांग है कि इसकी जो है सी बी आई जांच कराई जाए और इसकी जांच जो है सरकार अपने स्तर से कराए। लेकिन अगर किस कोई गलतफहमी इस तरह की हो कि भाई अगर हमारे कार्यकर्ता जो ये जो हमारे साथी थे भाई अरविंद जी, अगर ये इस मामले को बहुत हल्के में लिया जाएगा और उसमें न्याय नहीं किया जाएगा और बिना जांच के आई प्रशासन के लोग और पुलिस के लोग इसको जो है सरकार के दबाव में सुसाइड आत्महत्या करार देंगे, तो मैं पहले भी कह चुका कि अंबेडकरवादी आत्महत्या नहीं करते हैं। तो इस पे जो है मैं पूरे MAHARASHTRA के लोगों को और पूरे भारत के लोगों से अपील करता हूं कि ऐसे मामले में जो है वो अपील करें लाइव आके फेसबुक पोस्ट द्वारा, जो हमारे साथी और ऊर्जावान भाई को जो है जिसके हत्या का मामला आत्महत्या के रूप में अभी जो है पुलिस ने दर्शाया है, इसकी जांच हो और इसमें जो है हमारे भाई को न्याय मिले। जिन लोगों द्वारा उनको जिस उनका जिनका हाथ है इस हत्या में, उनको सजा मिले। तो ऐसी मेरी अपील है आप सब लोगों से कि इस मामले को बड़ी प्रमुखता से जो है फेसबुक से, ट्विटर से, SOCIAL MEDIA के माध्यम से उठाएं। जो हत्या जो है दबाने का प्रयास किया जा रहा है उसमें हमारे भाई को न्याय मिल सके। तो मेरी अपील है सारे सभी नौजवानों से, सभी अम्बेडकरवादियों से कि इस मामले को जोर शोर से उठाएं। और अगर सरकार इसमें फिर भी अपना रुख स्पष्ट नहीं करती, फिर भी न्याय नहीं दिलाती, फिर भी जो है दबाव का या भेदभाव का काम करती है, तो फिर MAHARASHTRA में भी जो है MAHARASHTRA के कार्यकर्ताओं से मैं अपील करूंगा कि उनको इसका संज्ञान लेना चाहिए। अगर इसमें कोई आंदोलन भी करना पड़े संवैधानिक रूप से तो उसको भी करना चाहिए। तो जस्टिस फॉर अरविंद कल हैशटैग भी चला था। मैं अपील करूंगा कि साथी जो हैं इसकी सक्रियता लें और और भी बहुत सारे साथी जो MAHARASHTRA से मुझे लगातार मैसेज कर रहे थे कि इसमें न्याय होना चाहिए, क्योंकि ये मानवता की हत्या है और ये भारतीय संविधान की हत्या है। अगर किसी को न्याय नहीं मिलता तो न्याय जो प्रत्येक व्यक्ति का जन्मसिद्ध अधिकार है, उसके लिए मैं अपील करने के लिए आप लोगों के बीच आया हूँ। दूसरा क्या है कि लॉकडाउन की आड़ में जिस तरह से दलितों पर अत्याचार हो रहे थे, तो संभल में एक मामला हुआ था। हमारे ही DALIT समाज से हमारे साथियों के जो पिता पुत्र थे उनकी हत्या की गई थी। उसके बाद दो तीन दिन पहले भी एक मामला हुआ मुरादाबाद में, कल एक मामला हुआ अमरोहा में। तो कल मैं वहां पीड़ित परिवार से सांत्वना देने, उनसे मिलने, उनके दुख दर्द जानने के लिए और उनको ये विश्वास दिलाने कि हम सब लोग उनके साथ हैं, मैं कल उनसे परिवारों से मिलने के लिए जाऊंगा। सभी साथियों से अपील है कि जब भी आपके यहाँ कोई क्राइम की घटना हो या कोई अत्याचार हो तो आप चुप ना रहें, उसकी आवाज़ बुलंद करें, जिससे कि कमजोर लोगों को न्याय मिल सके। सरकार भेदभाव का रुख अपना इख्तियार करती है तो SOCIAL MEDIA पर प्लेटफॉर्म है उसकी वीडियो बना के जो है BHIM ARMY और आज़ाद समाज पार्टी के ट्विटर हैंडल पे या फेसबुक पेज पे ज़रूर भेजें या हमारे किसी कार्यकर्ता को पदाधिकारी तक जरूर पहुंचाएं, जिससे कि हम अपने परिवारों को न्याय दिला सकें। तो जय भीम, जय भारत, जय संविधान। मेरी बहुत बहुत मंगल कामनाएं आपके लिए। मैंने जैसा अपील की है अरविंद भाई को न्याय दिलाने के लिए सब लोग संघर्ष करें, क्योंकि कल अरविंद भाई की बारी थी, कल मेरी भी हो सकती है, कल आपकी भी हो सकती है। अगर हम इस तरह से अपने साथियों की हत्याओं पे, अत्याचारों पे चुप रहेंगे। अभी रमन भाई की भी कुछ दिन पहले जान ली गई थी यमुनानगर में। रमन वाल्मीकि भाई का मामला आप लोग नहीं भूले होंगे। मुरादाबाद में भी दो भाइयों की जान ली गई है इस तरह से पीट पीट के। तो अभी हम कानूनी तौर से जो है अपने भाइयों को न्याय दिलाने के लिए संघर्ष करेंगे।
तो हम कुछ नहीं भूले हैं। हमारा प्रयास ये रहेगा कि हमारे भाइयों को न्याय मिले। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।